जै रादे को विन जै स्वीरंग जै स्वी बाला जिवारा जै की जै शीवी शक्ति आपको क्या चैनल मेसेज दे रहें पुचाल लेते हैं शीवी शक्ति आपसे कह रहे हैं कि बहुत अप्स्टिकल्स हैं यह आपके लिए ब्लेसिंग से चैलेंजस को एक्सेप्ट करो ओपर देखो अभी क्या भी देखो और बोलो यूनिवर्स को मैं चैलेंज एक्सेप्ट करने के लिए तयार हूँ, रेडी हूँ मुझे पता है मैं कैपबल हूँ, इसलिए आप मुझे यह साइन्स दे रहे हूँ, यह अर्स्टिकल्स दे रहे हूँ, यह चैलेंजस दे रहे हूँ, मैं बहुत स्ट्रॉंग हूँ एक चीज क्या है पता है, जब हम किसी चीज को दिल से चाहते हैं, तो वहाँ पहुचने के लिए उस चीज को पाने के लिए हम कुछ भी कर सकते हैं अगर वह चीज दिल से हैं, अगर किसी का थौपा हुआ है, किसी प्रेशर में आकर हम करते हैं, तो हम उस चीज तक पहुचने ही पाते हैं, जाहिए वह चीज हो, मैटर हो, जाहिए वह इंसान हो, कोई भी हो, तो ये तो दिल से है, जो दिल से आया है, अंदर से, तो रिदय की जो भाबना है, रिदय की जो प्रेम है, रिदय की जो इच्छा है, उस इच्छा शक्ति को क्यों दबा रहे हूँ, परिशानिया है, पता है, रात को नीन नहीं आ रही है, रो रहे हो आप, चुप चुप कर, गुस्सा मौदार आए, गिवप ना करो, मैं कहूंगी कि आप बहुत लगी हो, आप सोचोगी कि, इस सिद्धी में आप मुझे लगी है रहे हो, मैं नहीं, हनुमान जी कह रहे हैं, क्योंकि वो आपको स्ट्रेंद दे रहे हैं, शेवे शक्ती की रीडिंग तो है ही, लेकिन हनुमान जी भी है, बहुत टाइम बाद, ये कार्ड स्ट्रेट में आया है, नाइन है, तैन है, तो गिपप प्लीज मत करना, आप लगी हो, इसलिए आपको डिवाइन, हर एक बल, हर एक बल, आपको वो हार ने नहीं दे रहे हैं, प्रोटेट कर रहे हैं, लगी हो आप अपने पिछले कर्मों की वजह से, इस जनम में क्या, क्या, ना क्या, वो अभी बता नहीं मुझे, लेकिन जो अभी साफ साफ एक एनेजी में फील कर दी हो, वो है पिछले जनम का, पिछले जनम आपने बहुत अच्छा कर्म किया है, इस वजह से आप लगी हो, पर मात मा के पास हो, क्राइसिस बहुत है, मिन्टल पीस, वेल्थ, हेल्थ, मिन्टल पीस नहीं है, तो हेल्थ में एफेक्ट परेगा ही परेगा ना, तो ये क्राइसिस जादा टाइम तक नहीं रहेगा, कुछ लोग स्टार सेट से, कुछ लोगों को नील कंट महादेब की पूजा करने की बात की जा रही है, नीले रंग जादा से जादा धारन करें, या आप ब्लू साफर पहनते हो, आप अल्रडी नीलम धारन करके रखा है, ब्लू कलर का कोई स्टोन क्रिस्टल आप पहनते हो, कोई पेंडेंट हो सकता है, नजर दोस्ट, ऐसा कुछ बोलते हैं न, उसका एक्जैक नाम मुझे पता नहीं है, ना लगे तो उसके लिए आप पहनते हो, ब्लू कलर का होता है, थर्ड आई बना रहता है, छोटू सा, आगे और जानते हैं, मैरेज, रिलेशन्शिप अच्छा नहीं जा रहा है, बिल्कुल भी अच्छा नहीं जा रहा है, क्राइसिस बहुत बहुत है, बहुत क्राइसिस है, इसको फुल्फिल कैसे खरें, इतने सारे डिसायर से, इतना सादा लगावे प्यार है, लेकिन कैसे फुल्फिल करीं? तो आपके पास एक रास्ता है, वो है एक्छन लेने का, सिर्फ सोचना नहीं है, एक्छन भी लेना है, क्या एक्छन लेना है आपको? आपको सबसे पहले, खुद को हील करना है, हील करने के बाद, कमिनिकेट करना है, किस तरीके से आपको आगे बढ़ना है, लोगों से बात करनी है, यूनिवर्स से बात करनी है, हेल्प लेनी है, इंसान से हेल्प लेनी है, एंजल से हेल्प लेनी है, वो एक डाइरी में लिखो। प्लैन बनाओ, रुटीन बनाओ और अपने आपको बहुत पाफुल समझ कर स्ट्रेंड के साथ के मैं कुछ भी कर सकती हूं, कर सकता हूं और मैं मनिफेस्ट करके रहूंगी या रहूंगा आप वो परसन हो, वो सोल हो जो किसी को भी काब मिला सकता है तो अपने मन को जो आपको भटका रहे हैं, उसको मत भटकाओ marriage manifest करना चाहते हो पहले तो heal करना ही है चोटी चोटी बातों पर आप बहुत जादा सोचने लग रहे हो present time में recent past से लेकर present time में सोच रहे हो step लेने से डरते हो action लेने से डरते हो लेना साते हो कदम रख रहे हो फिर पीछे हट रहे हो ऐसे काम नहीं होगा अपने heart chakra को balance करो दिल से heart से strong बनो strong hearted person बनो आपको future दिखाए देती है कल क्या होगा परसू क्या होगा यह आपके subconscious mind में जो है वो already आपको बता दिया चाहता है कुछ अच्छे कर्म आपने किया है definitely इसी वज़े से है अच्छे कर्म इन्नेसेंस अपने पास्ट लाइफ में पास्ट लाइफ वाइफ ज़ादा है कुछ ना उर्जा के साथ आप जुरे थे आप spirituality से इतना ज़ादा involved थे इस वज़े से है यह third eye open अब third eye को फिर से open करना है focus पर आईए concentrate कीजिए meditation कीजिए और वो उगता हुआ सूरज को उस रोष्णी को अपने जीवन में आमन रिट कीजिए और अपने जीवन को successful बनाईए mentally, physically, emotionally, spiritually, financially unconditional love को प्राद कीजिए so trust the process towards the seas of a normal ink universe stay positive, stay happy, stay blessed thank you, thank you, thank you radhi, radhi